घंडा 숨 untuk और इस ये वीडियो हमें एक σब्सक्राइबर ने कहा था कि स्ट्रीक के स्केनर के स्केनर के उपर पट इस से पहले मैं आपको बताना चाता हूं कि अगर आपने हमारा अल्गोरित्मिक ट्रेडिंग को जो की 99 रुपीज में आपने अबलेबल कराया था अपने subscribers के लिए अगर आपने वो purchase किया है payment भेजा है और अभी तक आपको वो download file नहीं मिला है तो please मुझे email कर दीजे मैं email address आपको पता है यह website पे भी है और info casperancy.gmail.com आपको email address description box में भी मिल जाएगा तो अगर आपको अभी तक product deliver नहीं हुआ है तो आप please email करके मुझे notify कर दीजे हम सुपा से वैसे तो भेजी रहे हैं पर कभी कभी क्या होता है न मैं सब हो जाता है तो sorry अगर आपको अभी तक नहीं मिला है तो अभी हम चलते हैं और streak पर scanner की वीडियो देखेंगे scanner के साथ हम previous वीडियो से एक doubt है वो doubt हम clear करेंगे तो आप वीडियो को देखते रहे है ताकि वो doubt भी clear हो जाए तो मैं वीडियो शुरू करूं उससे पहले आपको पता है मैं भी मजबूर हूँ और आप भी तो basically यह एक रिक्स डिस्क्लोजर है वीडियो को pause करके आप थोड़े देर risk discloser पढ़ लीजे ओके तो यह risk discloser ज़रूरी है मेरे वीडियो एजुकेशनल परपस के लिए ट्रेडिंग से पहले अपने financial independent financial advisor से contact कर लीजे तो hopefully अपने risk disclaimer पढ़ लिया होगा अब हम चलते स्कैनर बनाने तो यह स्कैनर कोई complex स्कैनर नहीं है इस वीडियो में मैं आपको स्कैनर बनाना सिखाऊंगा और इसके बाद next वीडियो में तो इसलिए आप क्या करना subscribe करके bell notification on कर लेना क्योंकि इसके बाद वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि स्कैनर से strategy बना के उसको live deploy कैसे कर सकते हैं और अगर आपने हमारा course plus software लिया होगा 99 rupees में algorithmic trading का तो आपको पता होगा कि fully automatic कैसे trade कर सकते हैं उन algorithm से तो basically हम चलते हैं अपने strategy पे स्कैनर पे जाते हैं स्ट्राटीजी के बारे मैं अभी मैं बताऊंगा एक कोई भी random strategy लेकर मैं आपको समझा दूँगा वो backtest data को लेकर थोड़ा सा doubt चल रहा था तो पहले हम scanner बना लेते हैं तो मुझे trade करना पसंद है bank nifty में तो आपको यहां जाना है expiry के options है और next मतलब next month की expiry तो bank nifty option current आप select करेंगे क्योंकि current expiry में trade करना is like good क्योंकि volatility जादा होती है तो और यहां पर आप select कर लेंगे 15 minutes और यह candle stick ही रहने देते हैं क्योंकि यह basic strategy है तो जादा detail में मैं जाओंगा नहीं और यह होता है condition bar जहां आप लिखते हो कि कौन से condition match होने पर आपको notification मिले तो हम यह simple सा condition लिखते है super trend के उपर तो close close 0 इसमें लिखते है higher than higher than और हम लिखते है super trend और इस setting को और basically यह कोई recommended setting नहीं है मैं डेमो purpose के लिए यूज करेंगे तो आप देखोगे कि यहां बहुत सारा बहुत सारा आ गया जिसमें यह signals match हो रहें ठीक है यहां आप देख सकते हैं लाज्स ट्रेड़ेट पर यहां से आप बाई या फिर सेल कर सकते हैं यह bullish trading strategy अगर इसके reverse लिख दोगे तो bearish trading strategy बन जाएगे पर the thing is कि यहां पर जो strategy है उससे sorry scan है उससे strategy कैसे बनाना है तो उसके लिए मैं इस वीडियो में आपी cover नहीं कर पहूंगा क्योंकि बहुत सारे लोग ने algorithmic trading courses खरीदे हैं तो मुझे उनको पहले जाकर deliver करना है सबको क्योंकि basically आपने payment किया और मेरी जिम्मदारी अब शुरू हो थी कि मैं आपको आपकी products time पर पहुचा हुआ अना कोई मतलब नहीं बनता and hopefully आपको मेरे यह easy easy videos अच्छे लगते होंगे और अब ही चलके हम देखते हैं कि क्या problem थी sorry क्या problem थी streak में streak के backtest data में यह एक recommended strategy नहीं है फिर भी आप चाहो तो मैं इसका code share कर दूँगा आप comment box में बता देना अगर आपको यह strategy चाहिए तो मैं इसका code जो मैंने coding की है वो आपके साथ share कर दूँग यह basically मैंने ऐसे test purpose के लिए strategy बनाई थी तो मैंने देखा कि mostly जो large cap stocks है उनमें strategy काफी अच्छी चली है तो basically अभी problem कहां आ रही थी problem आ रही थी let's say यह हमने ले लिया तो यह जो WS है वो क्या है वो है winning streak मतलब winning streak मतलब लगातार आपके कितने trade profitable रहे हैं लगातार आपके कितने trade profitable रहे हैं वो होता है WS winning streak losing streak होता है आपके लगातार कितने trades loss में गया है तो यहाँ आप देख सकते हैं winning streak 6 है मतलब 6 trades आए हैं जो लगातार profit दिये हैं और साथ ऐसे trade है जिसमें लगातार आपको loss हुआ है और तीसरा होता है losses, losses तो आपको पता है कितने stop losses लगे wins मतलब कितने profitable trades थे signals, total signals था और यह max drawdown मतलब आपके capital का maximum एक per trade में maximum drawdown कितने रुपे का हुआ है वो था तो आप यहां देख सकते हैं 119.5, sorry, minus 11% का max drawdown था ठीक है और यहां सारी strategies का vary होता है यहां पर winning streak 6.22 average कर देता है उपर वाला जो है न चितने stocks न सबका average करके जोड के आपको बता देता है, so hopefully आपको यह अच्छा लगाओ और यहां आप देख सकते हैं, backtest data हमने के scanner से बनाया, अब इस scanner से, किसी भी scanner से, उसको strategy कैसे बनाते हैं उसको मैं next video में cover कर दूँगा भी, I'm short of, I'm kind of like being late, so I'm so sorry Thank you so much for watching, keep connected with Casperancy and I'm really glad कि आप लोग जैसे लोग हैं मेरे पास और इतना सार प्यार It's a great thing to see, कि आप लोग जब कमेंट करते हैं, अब भी मुझे कमेंट मिलाता है, यहां पर मैंने review करके save की है तो आप लोग ही हैं, जो प्यार देते हैं, तो it's like चलता है, बहुत सारी और चीज़़गा Thank you so much for watching, keep connected with Casperancy, have a good day